दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपकी OCD एक कांटे के समान है, पैर में लगे एक कांटे के समान है। जी हां दोस्तों, मैं Dilbag Singh, mental health counsellor, और आज की इस खूबसूरत वीडियो में आप सभी का तहे दिल से हार्दिक स्वागत है, वेलकम है। आपकी OCD, OCD obsessive compulsive disorder, जिसमें आपको कई तरह के विचार आते हैं और आप उन विचारों से डर जाते हैं, अब तो ये सच हो जाएंगे और आप अपनी ही दुनिया में चले जाते हैं, आप अपनी ही एक दुनिया बना लेते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि OCD से डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। वो विचार आपको कुछ भी कह रहे हैं कि आपको HIV हो जाएगा, गंदगी फैल जाएगी, भगवान सजा देंगे, कुछ भी कहें, ये चीज़ गंदी होती है, ये ऐसे होती है, वे वैसे होती है, वो विचार आपको कुछ भी कहें, वो विचार आपके पैर में लगे कांटे के समान है। वो OCD आपके पैर में लगे कांटे के समान है कि जैसे ही कांटा हमारे हाथ में, पैर में कहीं पर भी लग जाता है तो क्या होता है, हम थोड़ी देर चलते हैं, कांटा चुभन महसूस होती है, एक दर्द होता है, फिर हम बैठ जाते हैं तो दर्द खत्म हो जाता है। लेकिन जब हम उस कांटे को निकाल देते हैं तो दर्द हमेशा हमेशा के लिए चला जाता है। लेकिन OCD विचारों का कांटा तो दिखाई नहीं देता, इसलिए ये अपनी ही एक दुनिया बना लेता है। जो रियल कांटा होता है, पैर में लगा जो कांटा होता है, वो दिखाई देता है और हम उसको निकाल देते हैं। लेकिन दोस्तों, ये जो OCD वाला कांटा है, ये आपको असली दर्द देता है। ये जो ये असली कांटा जो है, ये आपको थोड़ी देर दर्द देता है जब तक वो बाहर नहीं आ जाता और आपका दर्द खत्म। लेकिन OCD वाला कांटा नकली कांटा है, लेकिन असली दर्द देता है। ये आपको असली दर्द देता है, आपको डराता है, Depression देता है, Anxiety पैदा करता है, आपको कहता है कि ये कुछ हो जाएगा, आपके साथ कुछ हो जाएगा। आपके मन में बकबक चलती रहती है और आपका अपनी ही OCD की अप-, अपनी ही एक दुनिया बन जाती है। आप चैकिंग करने में लगे रहते हैं, हाथ पैर धोने में लगे रहते हैं, भगवान में माथा टेकने में लगे रहते हैं और वो कांटा आपका निकलने का नाम ही नहीं लेता। चलते फिरते, घूमते, सोते जागते हर वक्त वो चुभता रहता है, चुभता रहता है, चुभता रहता है और आपको बार बार कहता है ऐसा करो, वैसा करो, हाथ धो लो, माथा टेको, मंदिर जाओ, HIV का टेस्ट करो, कुत्ते से दूर भागो और पता नहीं कितने कितने डर। तो दोस्तों, ये OCD Phobia जो है ये सिर्फ एक कांटे के समान है। कांटा हमने निकाल दिया, फिर इस OCD के कांटे को कैसे निकाला जाए? क्योंकि दोस्तों ये विचारों की दिक्कत है, ये समझ की प्रॉब्लम है, ये समझ का कांटा है कि आप ना समझ हो गए हैं, विचारहीन हो गए हैं, कि जो विचार ऐसे ही चल रहे हैं आप उन विचारों को सच मान बैठे हैं। ये गलती आपसे हो गई है कि आपने कांटे के ऊपर पैर रख दिया, लेकिन यहाँ पे OCD कांटे के ऊपर आपने अपना दिमाग रख दिया, OCD कांटे के ऊपर आपने अपना दिमाग रख दिया। अब वो दिमाग में कांटा बार-बार चुभ रहा है, क्योंकि दोस्तों विचारों में हमें एक समझ पैदा करनी होती है, एक एजुकेशन की ज़रूरत होती है, क्योंकि आप अपनी एक नई दुनिया बना लेते हैं जो नेगेटिव दुनिया है, जो नकारात्मक दुनिया है, जिस दुनिया में आपको डर लगता है उस दुनिया में है, लेकिन उस दुनिया से आप डर रहे हैं। फिर जब एक काउंसलर से, मेरे से या किसी से भी आप बात करते हैं तो वो आपको इस दुनिया से एक नई दुनिया में लेकर के जाता है कि आपका वो कांटा निकाल देता है, आपका कांटा वो निकाल देता है, OCD का कांटा निकाल देता है। तो इतनी बात है, इतनी ही बात है। OCD जो है वो आपके पैर में लगे एक कांटे के समान है और कुछ भी नहीं, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं दोस्तों। तो समझ पैदा करनी है। भगवान के प्रति हमारी कोई अच्छी समझ नहीं, गंदगी के प्रति हमें गलत धारणाएं, गलत विश्वास हो गए हैं, भगवान के प्रति गलत विश्वास हो गए हैं, विचार क्यों चल रहे हैं उसको अच्छे से जानना है, डॉग कैसे काट जाएगा, रैबिज कैसे हो जाएगा उसको अच्छे से समझना है। हमें विचारवान बनना है, विचारहीन नहीं। तो OCD दोस्तों एक कांटे के समान है, इसको निकाल फेंकिए और अपनी दुनिया को बदलिए, अपनी दुनिया को बदल दीजिए। जो एक नकारात्मक दुनिया आप देख रहे हैं, सकारात्मक दुनिया को देखना शुरू कीजिए। अपनी दोस्ती इस नकारात्मक दुनिया से हटा लीजिए और अच्छे अच्छे दोस्त बना लीजिए। बस इतना ही करना है। तो अगर वो दोस्त मुझे बनाना चाहते हैं तो मेरे दिए गए नंबर के ऊपर फ़ोन करें और मेरे से बात करें और साइकोलॉजिकल थेरेपी से इस कांटे को आप निकाल दें, क्योंकि जो पैर में कांटा लगा होता है तो हम क्या करते हैं, हम सुई से कांटा निकालते हैं, लेकिन विचारों वाला कांटा, ये OCD वाला कांटा निकालने के लिए किस सुई की जरूरत पड़ती है? थेरेपी की। CBT therapy, ERP therapy, mindfulness की बहुत सारी ऐसी टेक्निक, एक्सरसाइज, उससे आपका ये कांटा, OCD वाला कांटा निकल जाएगा। तो दोस्तों अगर आप मेरे से बात करना चाहते हैं तो मेरे नंबर के ऊपर कॉल करें, काउंसलिंग थेरेपी लें और इस कांटे को निकाल फेंकें। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इस तरह के पावरफुल वीडियोस आप देख सकें और OCD का कांटा आप निकाल दें। धन्यवाद, thank you, शुक्रिया।